हिंदू धर्म के चार धामों में से एक है dwarka dham. dwarka dham को भगवान श्री कृष्ण की नगरी कहते हैं। dwarka dham गुजरात के कठियावाड़ा क्षेत्र में अरब सागर के समीप स्थित है। श्री कृष्ण की द्वारका नगरी के जल विलीन होने के कई पौराणिक कथाएं प्रचलित है। श्री कृष्ण की द्वारका नगरी डूबने के पीछे क्या वजह थी और क्या रहस्य है, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। आज पूरी द्वारका नगरी समुद्र के अंदर है। कई लोगों का मानना है कि आज भी समुद्र के अंदर ये प्रमाण है द्वारका नगरी बसने का। पौराणिक कथाओं के अनुसार जरासंध द्वारा प्रजा पर होने वाले अत्याचारों को रोकने के लिए भगवान श्री कृष्ण मथुरा को छोड़कर चले गए थे। श्री कृष्ण ने समुद्र किनारे अपनी एक दिव्य नगरी बसाई। इस नगरी का नाम द्वारका रखा। माना जाता है कि महाभारत के 36 वर्ष बाद द्वारका नगरी समुद्र में डूब गई थी। महाभारत में पांडवों की विजयी हुई और सभी कौरवों का नाश हो गया था। इसके बाद जब युधिष्ठिर का हस्तिनापुर में राज तिलक हो रहा था, उस समय श्री कृष्ण भी वहां मौजूद थे। तब गंधारी ने श्री कृष्ण को महाभारत युद्ध का दोषी ठहराते हुए भगवान श्री कृष्ण को श्राप दिया कि अगर मैंने अपने आराध्य की सच्चे मन से आराधना की है और मैंने अपनी पत्नी वर्ता धर्म निभाया है, तो जिस तरह से मेरे कुल का नाश हुआ उसी तरह तुम्हारे कुल का भी नाश हो, वो भी तुम्हारी आंखों के समक्ष होगा। कहते हैं इस श्राप की वजह से श्री कृष्ण की द्वारका नगरी पानी में समा गई। हालांकि और भी कई अन्य कथाएं हैं जो पुराणों में इसका उल्लेख है। एक अन्य पौराणिक कथा के अनुसार एक बार महर्षि विश्वामित्र, देव ऋषि नारद, कण्व द्वारका गए। तब यादव वंश के कुछ लड़के ऋषियों के साथ उपहास करने के प्रयोजन से श्री कृष्ण के पुत्र सांब को स्त्री वेश में ले गए और ऋषियों से कहा कि ये स्त्री गर्भवती है, आप इसे गर्भ में पल रहे शिशु के बारे में बताइए कि क्या जन्म लेगा। ऋषियों ने अपना अपमान होते देख श्राप दिया कि इसके गर्भ से मुसल उत्पन्न होगा और मुसल से समस्त यदुवंशी कुल का विनाश होगा। उसके पश्चात सभी यदुवंशी आपस में लड़ लड़कर मरने लगेंगे। सभी यदुवंशियों की मृत्यु के बाद बलराम ने भी अपना शरीर त्याग दिया था। श्री कृष्ण पर किसी शिकारी ने हिरण समझकर बाण चला दिया था, जिससे भगवान श्री कृष्ण देवलोक चले गए। उधर जब पांडवों को द्वारका में हुई अनहोनी का पता चला तो अर्जुन तुरंत द्वारका गए और श्री कृष्ण के बचे हुए परिजनों को अपने साथ इंद्रप्रस्थ लेकर चले गए। इसके बाद देखते देखते पूरी द्वारका नगरी रहस्यमयी तरीके से समुद्र में समा गई है। हालांकि और भी कई अनेक कहानियां द्वारका नगरी के डूबने के पीछे बताया जाता है। कई रहस्य हैं जिसको लेकर कई तरह की कहानियां प्रचलित है। आज भी हमारा विज्ञान ये पता लगाने की कोशिश कर रहा है कि क्या सचमुच में समुद्र के अंदर द्वारका नगरी थी। हालांकि कई ऐसे प्रमाण मिल चुके हैं। अब तो लोगों ने मानने लगा है, विज्ञान भी मानने लगा है कि कई हजार वर्ष पहले यहाँ पर द्वारका नगरी थी और धीरे-धीरे समुद्र में समा गई। आपको कैसा लगा ये जानकारी आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। अगर अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।